Built our empire of.
अस्सलाम वालेकुम। आज का जो टॉपिक है DNA as hereditary material, क्या DNA वरासी material है? बहुत आसान सा सिंपल सा टॉपिक है, तो देखते हैं DNA क्या वरासी material है या नहीं है। अच्छा, इस टॉपिक के अंदर जो हमने कंप्लीट पढ़ना है, हमने यहाँ पे एक चीज को कंप्लीट तरीके से पढ़ना है, उसका नाम है transformation मेथड। Transformation को हमने पढ़ना है, यहाँ पे हमने transformation को पढ़ना है। अब जो transformation है, transformation यहाँ पे क्या हमने पढ़ना है, यहां पे हमने देखना है कि जो ट्रांसफर होता है जेनेटिक material, वो कौन सा जेनेटिक material जो एक जानदार से दूसरे जानदार के अंदर जाता है। तो transfer of genetic material from donor to recipient, recipient cells. फिर जो ट्रांसफर हो जाएगा तो ये क्या करेगा, जेनेटिक material जो ट्रांसफर हुआ है एक जगह से दूसरी जगह, which alter the genetic makeup, जो कि चेंज कर देता है जेनेटिक मेकअप को। और वो किसका जेनेटिक मेकअप, जहां पर ये गया है रिसिपिएंट के पास, तो जो रिसिपिएंट का जेनेटिक मेकअप है वो चेंज कर देगा। अब ये जो मैंने बताया है transformation, यहां पे हमने सारी transformation पढ़नी है। Transfer of genetic material from donor to recipient cells which alter the genetic makeup of recipient, हमने इसको यहां पे in डिटेल में पढ़ना है। बेसिकली ये जो transformation वाला ये जो एक्सपेरिमेंट था, इसको परफॉर्म किया गया था, और इस एक्सपेरिमेंट को अगर परफॉर्म किया गया जिस चीज के ऊपर, तो बेटा वो एक बैक्टीरिया था, और उस बैक्टीरिया का नाम है streptococcus pneumonia. ये एक बैक्टीरिया है और इस बैक्टीरिया के ऊपर ये पूरा का पूरा जो एक्सपेरिमेंट है, और इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म किया गया ताकि पता लगाया जा सके DNA ही वरासी material है या नहीं है। और जिसने इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म किया बेटा वो एक साइंटिस्ट है, ब्रिटिश, ब्रिटिश में रहने वाला, और ये साइंटिस्ट माइक्रोबायोलॉजिस्ट भी था, जो कि छोटे छोटे जानदारों के बारे में पढ़ता था, माइक्रोबायोलॉजिस्ट भी था। और ये क्या कौन था बड़ा, इसका नाम था Frederick Grifith. तो ये एक ऐसा साइंटिस्ट था जिसने इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म किया और परफॉर्म करने के बाद बताया कि वाकई जो कि जेनेटिक material है वो कौन है बेटा, DNA है, ना कि कोई और चीज है। अब बेटा इसने देखा कि जो streptococcus pneumonia है ये हमारे पास दो टाइप के हैं, दो टाइप्स के हैं।
एक जो टाइप है streptococcus pneumonia की वो है स्मूथ कॉलोनी बनाने वाले, और उसको हम कहते हैं स्मूथ streptococcus pneumonia. और एक ऐसे हैं जो कि रफ कॉलोनी बनाते हैं, तो उनको हम कहते हैं रफ streptococcus pneumonia. मतलब स्मूथ वाले कौन से थे? जो बनाते हैं कौन सी कॉलोनी? Smooth colony. जो स्मूथ कॉलोनी बनाने वाले थे बेटा, हमने उनको नाम दिया स्मूथ streptococcus pneumonia. और जो बनाते थे रफ कॉलोनी, रफ कॉलोनी बनाने वाले, सॉरी यहां पे लिखना फॉर्म रफ कॉलोनी, तो जो रफ कॉलोनी बनाने वाले थे हमने उसको नाम दे दिया वो रफ streptococcus pneumonia है। जो स्मूथ है ये याद रखिएगा ये विरुलेंट है, ये जहरीले हैं, बीमारी करने वाले, ये नुकसान देने वाले हैं, ये विरुलेंट हैं। और जो रफ वाले हैं बेटा ये नॉन विरुलेंट है, ये बीमारी नहीं करते, ये कोई नुकसान नहीं देते, ये जहरीले नहीं है, ये पैथोजेनिक नहीं है, तो ये रफ समू-, रफ streptococcus pneumonia है। जो स्मूथ है ये विरुलेंट है, स्मूथ कॉलोनी बनाते हैं, क्या इनकी पहचान है बेटा? इनके पास मौजूद होता है प्रेजेंट ऑफ polysaccharide coat, इनके पास एक कोट होता है और वो जो कोट इनके पास मौजूद है पॉलीसेकेराइड का कोट मौजूद होता है, जिस वजह से कहा जाता है ये विरुलेंट है, ये जहरीले हैं। और इनके पास एब्सेंट होता है ऑफ polysaccharide coat, तो इनके पास polysaccharide coat नहीं होता, इसलिए इसको कहा जाता है ये नॉन विरुलेंट है। मतलब कि मैंने बताया ये जहरीले हैं, तो जहरीलापन अगर देखा जाए किस वजह से है तो कहा जाता है इनके पास polysaccharide coat है, इस वजह से बेटा ये क्या है बेटा, जहरीले हैं। और जिनके पास polysaccharide coat नहीं है बेटा वो जहरीले भी नहीं है, और वो किनको कहा जाता है, जो कि रफ कॉलोनी बनाते हैं, जिनका नाम है रफ streptococcus pneumonia है। ठीक हो गया बेटा। अब बेटा एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करते हैं, एक्सपेरिमेंट के जरिए से सारे का सारा आपको क्लियर हो जाएगा कि हुआ क्या था। अब एक्सपेरिमेंट मैं यहां पे लिख रहा हूं हेडिंग, जैसे कि आपने भी लिखना होगा, जैसे आप पेपर में लिखेंगे इसी अंदाज में लिखेंगे, इसी अंदाज में इंशाल्लाह आपके पूरे पूरे नंबर आ जाते हैं। जैसे आपको पता है कि मेरा जो मेथड है वो नोट्स की फॉर्म में होता है, तो आपने नोट्स भी बनाइएगा और इसी फॉर्मेट में लिखते जाइएगा। एक्सपेरिमेंट्स, और मैं बताता चलूं एक्सपेरिमेंट किसके हैं, Grifith के, जो Grifith साइंटिस्ट ने परफॉर्म किए हैं, क्योंकि काफी ज्यादा साइंटिस्ट आने हैं, तो पहला जो साइंटिस्ट है वो Grifith था। तो इसने क्या किया, इसने सबसे पहले लिया आर टाइप को, आर टाइप को लिया। आर टाइप मतलब जो कि आपको याद होगा रफ वाले, रफ streptococcus pneumonia जो कि जहरीले नहीं थे। इसने इनको इंजेक्ट किया, दाखिल कर दिया चूहों के अंदर।
आज बड़े चूहे मैंने मारने, मतलब mice बहुत मारने, तो परेशान नहीं होना, तो बस मारते जाएगा। आर टाइप को इंजेक्ट किया mice के अंदर। आपको पता है ये जहरीले नहीं थे, पैथोजेनिक नहीं है। आर टाइप कौन से थे? जो नॉन विरुलेंट है, जिनके पास पॉलीसेकेराइड का coat नहीं है। तो mice के अंदर जब इंजेक्ट किया तो mice रिमेन अलाइव, वो मरे नहीं, वो जिंदे रहे। ठीक हो गया, क्योंकि इसके अंदर जो दाखिल किया वो आर टाइप है, तो mice जिंदे रहेंगे। इसने फिर क्या किया, एस टाइप को लिया। एस टाइप कौन से थे? जो बेटा विरुलेंट थे, जिनके पास polysaccharide coat मौजूद था, जो खतरनाक थे। इसने क्या किया, इनको भी इंजेक्ट किया, दाखिल किया। और आपको पता है मैंने एक ही चीज को मारना है, वो है mice, क्योंकि चूहों के ऊपर तजर्बा था ये। तो जब एस टाइप को इंजेक्ट किया तो जो mice है वो मर गए। और वो क्यों मरे? blood poisoning की वजह से। उनके ब्लड के अंदर जहर गया, जहर गया और जहर की वजह से वो मर गए। वो जहर किसने डाला, किसने पॉइजनिंग की? एस टाइप ने, क्योंकि जहरीले हैं, ये मार दिया उन्होंने। इन्होंने फिर क्या किया, Grifith ने एस टाइप को लिया और एस टाइप को हीट किल्ड किया, मतलब कि एस टाइप मरे हुए दाखिल करने लगा चूहों के अंदर, हीट किल्ड। ठीक है, एस टाइप कौन से हैं? हीट किल्ड है। और हीट किल्ड वालों को कहां पे डाल दिया? इंजेक्ट कर दिया, दाखिल कर दिया, और वो किसके अंदर बेटा? mice के अंदर। तो आपको पता है ये मरे हुए जब बैक्टीरिया इसके अंदर डाल रहा है तो mice को कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि वो मरे हुए हैं, वो तो वो तो blood poisoning करेंगे नहीं। तो mice जो से वो रिमेन अलाइव रहते हैं, वो जिंदा रहते हैं, उनको कोई मुसीबत नहीं आई। इसके दिमाग में ना एक क्वेश्चन आया कि मैं अब क्या करता हूं, मैं आर टाइप और एस टाइप दोनों को डालूंगा इसके अंदर। आर टाइप और एस टाइप मैं दोनों को इसके अंदर इंजेक्ट करता हूं। मैं याद रखूंगा कि जो एस टाइप है ये मरे होंगे, हीट किल्ड होंगे, और जो आर टाइप है ना, आर टाइप ये अलाइव होंगे, ये जिंदा होंगे। ठीक है, तो दो का मिक्सचर डाल रहा है भाई, ये याद रखना, मेरा यहां से अगला टॉपिक, इसी से अगला पॉइंट शुरू होना है, इस पॉइंट को कभी ना भूलिएगा, ये वो पॉइंट है जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसने मिक्सचर लिया, R type alive, S type heat killed. आपसे भी क्वेश्चन होगा, गौर से सुनिएगा। और इसने कर दिया इंजेक्ट, इसको दाखिल कर दिया, और किसके अंदर दाखिल किया बेटा? mice के अंदर। जब mice के अंदर दाखिल किया तो आप मुझे बताओ क्या चूहा मर चुका होगा या जिंदा होगा? अगर आप कह रहे हैं जिंदा होगा तो बेटा बेवकूफ है, और अगर कह रहे हैं मर चुका हो तो आप बहुत अकलमंद हैं। ठीक है, वो बताता हूं आगे, चले चलते जरा। mice जोन्स है वो मर गया।
क्यों मर गया? क्योंकि ब्लड के अंदर पॉइजनिंग हुई, और वो आपको पता है पॉइजनिंग कौन करता था, एस टाइप। मरे एस टाइप तो यहां पे कौन से थे, मरे हुए। तो इसने कहा यार ये क्यों मर गया, ये तो मरे हुए डाला, ये जिंदा था आर टाइप, ये क्यों मर गया? क्योंकि यहां पे तो मरना उस वक्त चाहिए था कि जब एस टाइप जिंदा होता। तो देखता क्या है, कहता मैंने ये देखा कि इसके ब्लड के अंदर जो एस टाइप है या जो आर टाइप है, सॉरी आर टाइप, ये चेंज हो चुके हैं इनटू एस टाइप। क्या हुआ, आर टाइप चेंज हो चुके हैं किसके अंदर बेटा, एस टाइप के अंदर। अब क्या होगा, आर टाइप के अंदर अगर आपको पता है कि polysaccharide coat आ चुका, polysaccharide coat आ गया, तो इसका मतलब आर टाइप भी किसमें चेंज हो जाएगा, एस टाइप के अंदर। मतलब कि आर टाइप जो कि जिंदा थे इनके पास भी polysaccharide coat आ गया, तो ये भी क्या हो गए, विरुलेंट हो गए। अब यहां पे क्वेश्चन ये अराइज हुआ कि कौन सी ऐसी चीज है जो कि ट्रांसफर हुई है एस टाइप से आर टाइप के अंदर, जिस वजह से आर टाइप कन्वर्ट हो गया एस टाइप के अंदर। दोनों में फर्क किस चीज का, एक चीज का तो फर्क था कि आर टाइप के पास polysaccharide coat नहीं था और एस टाइप के पास polysaccharide coat था। अगर आर टाइप के पास polysaccharide coat आ गया तो कैसे आ गया, ये किस चीज ने transformation की है, ये कौन सी चीज है जो एक बैक्टीरिया से दूसरे के पास गई है तो ये उसमें कन्वर्ट हो चुका है, ये कौन सी चीज है? अभी तक नहीं पता लगा कि वो DNA है, अभी तक नहीं पता लगा कार्बोहाइड्रेट है, अभी तक नहीं पता लगा प्रोटीन है। तो ये कौन सी ऐसी चीज है जिसमें जो कि ट्रांसफर हुई है एस से आर के अंदर और ये आर टाइप एस में कन्वर्ट हो गया। तो देखते हैं इसके बारे में आगे जाके। फिर एक साइंटिस्ट आया और बेटा इस साइंटिस्ट का नाम था ऑसवाल्ड, एक साइंटिस्ट ऑसवाल्ड एवरे, और इसके साथ कुछ और भी साइंटिस्ट हैं, और उन साइंटिस्ट का नाम था मैकलॉइड, एक साइंटिस्ट, और एक का नाम था मैकार्टी। ठीक है, ये साइंटिस्ट है। इन्होंने हमें एक पॉइंट बताया, और इन्होंने हमें कौन सा पॉइंट बताया, कौन सा टॉपिक दिया, इन्होंने हमें बताया transformation प्रिंसिपल। हमें बताया कि कौन सी चीज ऐसी है जो transformation करती है। transformation जो प्रिंसिपल है जिन्होंने रेफर्ड किया था वो इन साइंटिस्ट ने किया था। ठीक है, इन्होंने ये हमें बताया। अब इन साइंटिस्ट ने क्या किया, अब आपने लास्ट वाला पॉइंट नहीं बोलना भाई, लास्ट वाला क्या था, आर टाइप और एस टाइप लिया था, आर टाइप अलाइव था, हीट किल था एस टाइप, जब इंजेक्ट किया तो आर टाइप कन्वर्ट हो चुका था एस टाइप के अंदर। ये आपने एक्सपेरिमेंट को नहीं बोलना, ठीक है, मैं आगे इसको लेके चल रहा हूं। इन्होंने क्या किया, मिक्सचर लिया, और आपको लाजमी पता होना चाहिए मिक्सचर कौन सा था, आर एंड एस टाइप, ठीक है। और आपको यह भी याद होना चाहिए, लास्ट वाला नहीं भूलना, मैं अगेन कह रहा हूं, जो एस टाइप था ये आपने नहीं भूलना, ये क्या थे बेटा, हीट किल्ड थे, ये मरे हुए थे। और जिंदा कौन से थे बेटा, आर टाइप। इसने ना ये मिक्सचर को ना, इस मिक्सचर में से इन दोनों बैक्टीरिया में से एक चीज को निकाल लिया, और वो कितने परसेंटेज में निकाला बता देता हूं पहले, 99.8% को निकाला और कहा अब transformation नहीं होगी। और वो कौन सी चीज थी वो बेटा याद रखिएगा, रिमूव ऑफ कार्बोहाइड्रेट। सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट को निकाला और कहा गया भाई ए चीज है जी transformation कर दी है, अनु कर दो दोनों चो तो transformation रुक जाएगी, इसको निकाल दिया। अब आपको पता है इसको निकालने के बाद दोनों बैक्टीरिया को कहां पर दाखिल कर दिया, इंजेक्ट कर दिया, इंजेक्ट इनटू mice. ले भी चूहे तू नहीं बचना पुत्र। अब क्या हुआ, mice मर गया। क्यों मर गया? क्योंकि आपको पता है transformation हुई है और जो आर टाइप है वो कन्वर्ट हो चुका है एस टाइप के अंदर, और वो उसने मरना ही था क्योंकि transformation रुकी नहीं है। कहता है ले भी transformation हुई है, एंड मतलब ए जेनेटिक material नहीं है, ए जेनेटिक material नहीं है। कहता फिर दोबारा मैंने मिक्सर लिया, पुत्र चूहे तू मर मर के ना आज मेरा तो बचना कोई नहीं, तन्नू नहीं छटना मैं। कहता मैंने फिर क्या किया, आर टाइप लिया और भाई आर टाइप के साथ कौन सा था, एस टाइप लिया। मगर फिर आपको मैं अगेन कहता हूं पुत्र भूलना नहीं है, एस टाइप कौन सा है, हीट किल्ड है, और वो जो सा था वो जिंदा था, आर जिंदा था। कहता भाई अब ना इसके अंदर से ना दोनों से निकाल दो एक चीज, कितना परसेंट निकालो, 99.8% निकाल दो, transformation रुक जाएगी। मेरी मानो मैं बहुत ज्यादा अक्लमंद हूं। चलो भाई कर लो, की करना भाई, रिमूव कर दो भाई प्रोटीन को। अब प्रोटीन ही है जो transformation करती है। कहता है अच्छा चलो निकाल दिया। तो बेटा क्या कहता है, मैंने अब दोनों को इंजेक्ट कर दिया, किसके अंदर, mice के अंदर मैंने दाखिल कर दिया। लो भाई जादू हो गया। क्या जादू हो गया, चूहा मर गया। ओ भाई इसकी मौत लिखी है, क्यों लिखी है? क्योंकि transformation तो रुकी नहीं है, transformation जारी है। क्यों जारी है? क्योंकि बेटा यहां पे देखा जाए जो आर टाइप है वो एस टाइप में कन्वर्ट हो रहा है, क्योंकि प्रोटीन transformation का पार्ट नहीं है, ये जेनेटिक material नहीं है, तो वो चेंज हो गया, चूहा मर गया। कहता लो भी बेड़ा तर जे, मैं तो कम कर करके थक गया, हुण मेरी बस हो गई है। कहता लास्ट काम करो भाई।
क्या भाई अब क्या करें? कहता अब लास्ट काम किया जाए, मेरे पास है आर भी और मेरे पास है एस भी। मैं अगेन कह रहा हूं, मैं मिक्सर ले रहा हूं, मिक्सचर, और मैं फिर दोबारा बताता हूं, मैंने आपको मैंने कहा था भूलना नहीं है, मेरे ख्याल से भूल चुके होंगे आप। यहाँ पे मिक्सचर में जिंदा आर है और जो हीट किल्ड है ना वो कौन से वाले हैं बेटा, वो एस टाइप हैं। पॉइंट क्लियर हो गया। अब कहता मैंने क्या किया, मैंने 99.8% जो कि तकरीबन 100% ही होता है, मैंने निकाल दिया। किसको निकाल दिया बेटा? मैंने निकाल दिया है DNA को। लो भाई DNA कर छड़े पुत्र, DNA निकाल दिया, जेनेटिक material निकाल दिया है। जेनेटिक material मुझे कैसे पता जेनेटिक material, अभी मैं बताऊंगा कि यही जेनेटिक material है। कहता है मैंने चूहे के अंदर इसको डाला, दोनों को डाला, आर को भी और उसका मिक्सचर डाला, और क्या देखता हूं, आए हाय हाय हाय, जिंदगी रह गई सी तेरी पुत्र। Mice रिमेन अलाइव, चूहा जिंदा रहा, मरा नहीं। उसकी वजह क्या थी? क्योंकि बेटा यहां पर एक रिजल्ट लिखूंगा, stop of transformation process. Transformation process यहां पर रुक चुका था, क्योंकि एक चीज जो कि चेंज लाती है, एक चीज जो जेनेटिक material है, जो वरासी वरासी चीज है, जो एक जो कि पेरेंटल से डॉटर के अंदर जाता है, जो कि हर खसूसियात को कैरी करता है, जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन को कैरी करता है, पता लग गया वो कौन सी चीज है बेटा, DNA है, ना कि प्रोटीन है, ना कि बेटा कौन है, कार्बोहाइड्रेट है। मगर अभी तक कंफर्म नहीं था कि अगली नस्ल में क्या DNA ही लेके जाता है या कोई और चीज लेके जाती है। तो इसी के लिए एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट, उसके बाद टॉपिक खत्म हो चुका मेरा। छोटा सा एक्सपेरिमेंट, दिल को अच्छा लगेगा, देख लेते हैं छोटा सा एक्सपेरिमेंट, जरा उसको देखते हैं जरा। अच्छा भाई, कंफर्म्ड एक्सपेरिमेंट जो परफॉर्म किया था Hershey और चेस ने किया था बैक्टीरियोफेज टी टू के ऊपर। भाई टी टू के ऊपर बैक्टीरियोफेज टी टू आपने पढ़ा था पार्ट वन के अंदर, लैक्टिक साइकिल लाइसोजेनिक आपको याद होगा, उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था Hershey और चेस ने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था। अच्छा भाई, एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने से पहले मैं आपको पहले बता दूं कि इस चैप्टर का दो टॉपिक मेरे पहले के अपलोडेड है, एक का नाम है रेप्लिकेशन है और एक का नाम ट्रांसक्रिप्शन है। ये दो टॉपिक मेरे पहले अपलोडेड हैं, तो ये दो टॉपिक आपको मिल जाएंगे और ये आपने ले लेने हैं। एक न्यूक्लिक एसिड है, जो कि आपको पता है न्यूक्लिक एसिड आपने एक टॉपिक था केमिकल नेचर ऑफ DNA, तो इसके लिए एक टॉपिक है न्यूक्लिक एसिड, ये भी पहले का अपलोडेड है। Nucleic acid Ali ACADEMY, transcription Ali ACADEMY, replication Ali ACADEMY, तो आपके पास ये लेक्चर मिल जाएंगे। इस चैप्टर के सिर्फ दो की टॉपिक रह गए हैं, वो अपलोड करने के बाद ये आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा। ठीक है, चलते जरा। Hershey और चेज ने बैक्टीरियोफेज टी टू के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया। ये है बेटा वायरस बैक्टीरियोफेज जो कि टेडपोल की शक्ल में होता है, और ये आपको पता है कि इसका जो बाहर वाला खोपा है इसको कैप्सिड कहते हैं। कैप्सिड जो कि प्रोटीन, प्रोटीन का बना होता है ना, तो ये है जिसका नाम है बैक्टीरियोफेज। और ये आ गया दूसरा बैक्टीरियोफेज, और याद रखिएगा ये ले, ये भी क्या है, बैक्टीरियोफेज है। इसके पास ये जेनेटिक material है और ये इसका जेनेटिक material है। अब ये जिसके अंदर दाखिल होगा वो बैक्टीरिया, ये है बैक्टीरिया आ गया, ये ले भाई ये बैक्टीरिया आ चुका है और इसके अंदर ये जाकर दाखिल होंगे। अब ये एक्सपेरिमेंट है, ये एक्सपेरिमेंट बड़ा सिंपल सा है, आपको खुद ब खुद ही पता लग जाएगा, इसका नतीजा रिजल्ट आपको खुद पता लग जाएगा, ठीक है। कहता है ये जो बैक्टीरियोफेज है ना, मैंने इसको जहां पे ग्रो करवाया, जहां पे इसकी नस्ल को बढ़ाया, जहां पे इसकी रिप्रोडक्शन करवाई, उस मीडियम के अंदर मैंने रखा था सल्फर को। मैंने किसको रखा था? सल्फर को रखा था। जो सल्फर है वो इसकी बॉडी का पार्ट बन गया, और वो कौन सी बॉडी का पार्ट कहां पे अटैच हुआ बेटा? ये कैप्सिड के साथ अटैच होगा, क्योंकि जो कैप्सिड है ये प्रोटीन से बना होता है, प्रोटीन अमाइनो एसिड से मिलकर बनी होती है, तो अमाइनो एसिड प्रोटीन के साथ जो अटैच हो जाता है वो सल्फर है। तो ये आपने याद रखना है कि जो सल्फर है ये किसके साथ जुड़ता है, इस इनकॉर्पोरेटेड, इनकॉर्पोरेटेड विद कैप्सिड। अगर कैप्सिड नहीं कहना तो बेटा प्रोटीन कह दीजिएगा। तो ये प्रोटीन के साथ इनकॉर्पोरेट करता है। इसको मैंने जहां पर ग्रो करवाया, डिवाइड करवाया, रिप्रोड्यूस करवाया, नस्ल बढ़ाया, वहां पे मैंने एक आइसोटोप रखा था, वो था फॉस्फेट का। और जो फॉस्फेट आपको पता है DNA के पास फॉस्फेट होता है, तो DNA के साथ जो जुड़ता है वो फॉस्फेट है। तो यहां पर रखिएगा, याद रखिएगा, phosphate is incorporated with DNA. किसके साथ बेटा? DNA के साथ। अब ये है बैक्टीरिया का जेनेटिक material, ये है बैक्टीरिया का जेनेटिक material. आप मुझे बताना खुद जरा गौर करके, जब ये वायरस इसके साथ अटैच होगा, ये वायरस इसके साथ अटैच होगा, क्या ये पूरा वायरस अंदर जाएगा या जेनेटिक material अंदर जाएगा? जेनेटिक material जाएगा ना, याद है ना, जेनेटिक material. तो ये जेनेटिक material चला गया अंदर, इसका जेनेटिक material अंदर चला गया। ये बताओ जब ये अटैच हो गया पूरा जाएगा या जेनेटिक material? आपको याद होगा जेनेटिक material सिर्फ पास करता है आगे। अब मुझे खुद बताओ कि ये इस जेनेटिक material के साथ क्या था जो हमने अटैच करवाया था फॉस्फेट। हर डोटर जब ये डिवाइड होगा आगे फर्दर, हर बच्चे के पास हर डॉटर के पास जितने भी वायरस बनेंगे, इस बैक्टीरिया से जितने भी वायरस बनेंगे, हर डॉटर के पास अगर जेनेटिक material है तो उस जेनेटिक material के साथ वो जो हमने फॉस्फेट अटैच करवाया था वो भी होगा, क्योंकि पेरेंट से आगे जो डॉटर के पास जाता है वो जेनेटिक material जाता है, बाकी कुछ भी नहीं जाता। तो वरासी चीजें आगे जाती हैं, तो वरासी चीज को कौन कंट्रोल कर रहा? अब मुझे बताएं, एक पेरेंट वायरस से आगे डॉटर वायरस के पास क्या गया है? क्या DNA गया है या प्रोटीन गई है? मुझे खुद बताना है आपने, क्या प्रोटीन आगे पास कर रही है या DNA आगे पास कर रहा है? कंफर्म हुआ ना कि पेरेंट से आगे देखे ना जेनेटिक material जा रहा है। क्या सबूत है? क्योंकि पेरेंट के साथ हमने फॉस्फेट लगाया था जेनेटिक material के साथ, तो आगे जो पास कर रहा है वो जेनेटिक material जा रहा है, तो हर डॉटर के पास क्या मौजूद है? फॉस्फेट मौजूद है। तो कंफर्म होता है कि जो वरासी hereditary material है बेटा वो कौन है? DNA. तो आखिर में रिजल्ट लिखकर मैं टॉपिक को खत्म करता हूं। क्या है बेटा? DNA is a hereditary material. ये ले बेटा, तो हमने कंक्लूड किया ये ही वरासती material है जिसका नाम क्या बेटा? DNA. ओके बेटा, अल्लाह हाफिज, दुआ में याद रखिएगा। ओके बेटा।